Friend, welcome to mishrakitchen channel. आज हम बनाएंगे paneer butter masala. इसके लिए कुछ काजू पेस्ट, कुछ सौटे किए हुए bell papper, onion, कुछ paneer cubes, थोड़ा सा गरम मसाले, कस-, kasutrimethi, dhaniya leaves, कटे हुए garlic, कटे हुए चिली, कटे हुए टमाटर, थोड़ा सा amul cream, butter, amul cream, jira dhainya powder, थोड़ा सा टमाटर, honey एंड कुछ गरम मसाले। अभी मेरा कढ़ाई गरम हो चुका है। इसमें हम ऐड करेंगे 2 टीस्पून amul butter. बटर को थोड़ा गरम हो जाने के बाद देखिए अभी मेरा बटर गरम हो गया। इसमें मैं डाल रही हूँ 3 green chili, एक बड़ा cinnamon का पीस, एक बड़ा तेज़पत्ता, 3 से 4 ilachi, 3 से 4 लौंग, कुछ ब्लैक पेपर। अभी एट लास्ट हम ऐड करेंगे garlic. Garlic को बटर के साथ अच्छे से भून लीजिए। देखिए यहाँ पे मैं जिस तरह भून रही हूँ बिल्कुल इसी तरह भूनिए। अभी हम 2 medium size tomato ऐड करके इसको सौटे होने के लिए छोड़ देंगे धीमी आंच में। टमाटर अच्छे से पक गया। अभी हम इसमें थोड़ा सा आधा चम्मच salt डाल के उसको धीमी आंच में हम अच्छे से पका लेंगे।
टमाटर अभी हमारा अच्छे से पक गया है। ऊपर से तेज़पत्ता हम निकाल लेंगे और ये मिक्सचर ठंडा होने के बाद हम उसको अच्छे से ग्राइंड करके पेस्ट निकालेंगे। जब भी पेस्ट बनाइए तेज़पत्ता निकाल के ही पेस्ट बनाइए, नहीं तो वो कड़वा हो जाएगा। वही कढ़ाई में थोड़ा बटर लेके धीमी आंच में हीट कीजिएगा और जूसर छन्नी में अच्छे से छान के वो पेस्ट को निकाल दीजिए। देखिए कैसे अच्छे से पेस्ट निकल के आ गया। अभी करीबन फाइव मिनट तक उसको धीमी आंच में पकाएंगे। हमारा पाँच मिनट हो गया। अभी हमारा kasutrimethi टू टीस्पून डाल के हम उसको अच्छे से दो मिनट तक मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें चार से पाँच टीस्पून काजू का पेस्ट डाल के करीबन दो मिनट तक अच्छे से धीमी आंच में पकाएंगे। काजू का पेस्ट अच्छे से मिक्स हो गया। अभी हम इसमें सारे गरम मसाले डालेंगे। करीबन two teaspoon Kashmiri red chilli, थोड़ा सा जीरा dhainya powder, थोड़ा सा garam masala, स्वाद अनुसार नमक। अभी हम ये ग्रेवी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमी आंच में पाँच मिनट तक उसको अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे।
अभी पाँच मिनट हो गया, हम इसमें डालेंगे सारे पनीर के क्यूब्स और मिक्स कर लेंगे। करीबन पाँच मिनट तक अच्छे से हमारा पनीर पक चुका है। अभी हम इसमें फ्रेश क्रीम डाल देंगे, अमूल का fresh cream two to three teaspoon. और पहले से ही मैंने शैलो फ्राई करके कुछ ओनियन एंड कुछ bell papper रखा था, अभी हम इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से ये मिक्स हो गया। अभी हम इसमें हाफ कप पानी ऐड करके थोड़ा सा धीमी आंच में पाँच मिनट तक पकाएंगे। थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाल दीजिए, ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं तो इट्स ओके। अभी हम two to three teaspoon honey डाल के उसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल लेंगे। और करीबन दो मिनट तक अच्छे से धीमी आंच में पका लेंगे। अभी हमारा paneer butter masala रेडी हो गया। सर्विंग बाउल में अभी निकाल दीजिए। अगर ये रेसिपी एंड वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड कमेंट कीजिए। Thank you.